Hello dear friends, welcome back to Soumen Nath YouTube channel. मैंने ये वीडियो इसलिए बनाया हुआ है कि आप लोगों को डिफरेंस पता चले। देखिए, ये मेरे बाएं तरफ जो है ये है फिफ्टींथ अप्रैल 2020 का जो आनंद बाजार पत्रिका बंगाली पत्रिका है उसका जो उसमें जो आया था एजुकेशन मिनिस्ट्री की तरफ से वेस्ट बंगाल, और दाएं तरफ जो है वो है टेंथ मई 2020 और अभी एजुकेशन मिनिस्ट्री से जो आया हुआ है। अभी डिफरेंस क्या देखिए इसमें, पहले वाला जो है यानी कि मेरे बाएं तरफ जो है उसमें लिखा हुआ है कि आगेर फॉल देखे पास कॉलेज है। उसका मतलब ये है कि पीछे प्रीवियस ईयर्स का जो यानी कि प्रीवियस सेमेस्टर हो सकता है, प्रीवियस ईयर का हो सकता है, इसके ऊपर बेस करके जो यूनिवर्सिटी एंड कॉलेज स्टूडेंट्स हैं उन लोगों को पास करा दिया जाएगा। लेकिन अभी दाएं तरफ जो है यानी कि टेंथ मई को जो न्यूज़ आया है उसमें देखिए सब बोल रहे हैं कि लॉकडाउन उठने के एक महीने के अंदर एग्ज़ाम ले लेंगे और ये एग्ज़ाम लेने के बाद फाइनल जो सेमेस्टर्स है उन लोगों का एग्ज़ाम लेंगे और बाकी जो इंटरमीडिएट सेमेस्टर्स है उन लोगों का एग्ज़ाम जो है वो एग्ज़ाम लेने के लिए यूनिवर्सिटी का जो वीसीज है उन लोग वीसी लोग डिसाइड करेंगे कैसे एग्ज़ाम होगा। तो चलिए दूसरे पेज पे चलते हैं और इसमें दिखाया दिखाया कि बाएं तरफ जो है मेरा यानी कि फिफ्टींथ ऑफ अप्रैल को जो आया हुआ था उसमें लिखा है टेंथ जून तक ये लॉकडाउन के चलते सारा स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी सब बंद रहेगा। लेकिन दाहिने तरफ जो न्यूज़ है उसमें है यानी कि टेंथ मई का जो आप न्यूज़ आया है उसमें साफ साफ कह दिया गया है कि जिस दिन लॉकडाउन उठ जाएगा उसके नेक्स्ट दिन से स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी सब सैनिटाइज कर दिया जाएगा और उसके बाद ये स्टार्ट हो जाएगा। और स्टार्ट होने के बाद क्या होगा कि एग्ज़ाम जो है फाइनल सेमेस्टर का, वो फाइनल सेमेस्टर का कैसे एग्ज़ाम कैसे होगा ये सब बीसी लोग मिलके बता देंगे। और ये ऑनलाइन हो सकता है, ऑफलाइन हो सकता है, कैसे होगा ये सब उन लोगों को बीसी लोग डिसाइड करेंगे। और इंटरमीडिएट का एग्ज़ाम कैसे होगा ये भी डिसाइड करेंगे वो लोग, एग्ज़ाम होगा कि होगा कि नहीं ये इसके बारे में कुछ भी नहीं यही बताया गया हुआ है। तो इसके चलते एक सिर्फ न्यूज़ जो आया हुआ है, लेकिन ये भी कुछ कंफर्म्ड न्यूज़ नहीं है कि जो जो लोग जो स्टूडेंट्स यानी कि MAKAUT छोड़ के बाकी जो यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स होते थे उन लोगों को बाहर जाके एग्ज़ाम देना पड़ता था, तो अभी उन लोगों को होम सेंटर शायद हो जाए, शायद मैं कह रहा हूँ क्योंकि ये भी कोई पक्का खबर नहीं है, ठीक है। तो इसके सारे ये जो सारे हैं इसके सारे चलते देखिए कुछ क्लियर नहीं हुआ अभी तक, लेकिन मैं कुछ बात आपको बताना चाहता हूँ। देखिए मेरा एक वीडियो था बहुत पहले आया हुआ था, MAKAUT upcoming examination news if corona is under control and everything goes well. उसमें मैंने क्या कहा था, मैंने कहा था कि UGC, ICT, NCT will submit examination guidelines within April fourth week to May first week. देखिए वही हुआ है। Next, central and state higher education department will comply with UGC AICTE guidelines और regulations and convey to universities within May second week. देखिए वो भी वैसा ही हुआ है। अभी थर्ड मैंने क्या कहा था, central and state higher education department with universities decide about methods of examination and will comply with UGC AICTE regulations May third week. वही हुआ है। अभी देखिए universities and autonomous institution will declare examination schedule by the end of third week of May. तो स्टेट और जो central as well as autonomous ये लोग डिक्लेयर करने वाले हैं, क्योंकि अभी शायद मंगलवार या बुधवार को फाइनल नोटिफिकेशन आ जाए। तो इसके चलते मेरा एक सवाल आप लोगों के सामने रखना है कि मैंने जब पहले ये डेटा एनालिसिस करने के बाद बहुत सारा स्टैटिस्टिकल कैलकुलेशन किया था मैंने, और उसके बाद मुझे जो रिज़ल्ट मिला था तो मैंने ये डाला हुआ था। लेकिन तब कुछ ग्रुप ऑफ पीपल थे वहाँ पे जो मुझे बहुत क्रिटिसाइज़ किए थे। लेकिन एक बात तो मानना है कि अगर कोरोना वायरस जो है ये अगर सिचुएशन इसका ठीक नहीं हुआ तो ये आगे जाएगा, जाके क्या होगा ये कुछ पता नहीं है। लेकिन ये कंडीशंस भी मैंने रखा हुआ था उसमें। तो मैं एक बात आप लोगों को कहना चाहता हूँ कि प्लीज़ आप लोग उटपटांग जो न्यूज़ देते हैं जो सारे चैनल्स, मुझे पता नहीं, तो आप देखिए मैं हर वक्त बिलीव करता हूँ डेटा एनालिसिस पे, और डेटा एनालिसिस करके बहुत कैलकुलेशन के बाद मैं ये रिपोर्ट आप लोगों को के पास पहुँचाता हूँ। तो I would like to say thank you to all my subscribers, and जो नए हैं, नया वाला देख रहे हैं, सब्सक्राइब कीजिए, because you need to reward yourself. अगर आप सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो आप बहुत कुछ मिस कर रहे हैं, ठीक है। तो इसके साथ आ, आज ये समाप्त करते हैं। लेकिन हाँ, कल एक वीडियो आएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट होना होगा वो वीडियो आप सभी के लिए, उसको ज़रूर देखना क्योंकि उसमें बहुत सारा इन्फॉर्मेशन होने वाला है। So with this, thank you very much and bye bye.